बाजारों में सोने चांदी से भी महँगे बिकने वाले केसर की खेती मुख्य रूप से जम्मू और कश्मीर में की जाती है। लेकिन धीरे धीरे अब बिहार के किसान भी केसर की खेती की ओर रुख कर रहे हैं। बाजार में इसकी कीमत लगभग तीन लाख रुपए प्रति किलो है। बिहार के गया जिले के किसान आशीष कुमार सिंह ने इस साल लगभग तीन किलो केसर के बीज अपने खेतों में ट्रायल के रूप में लगाए हैं। आशीष बताते हैं कि लेख में केसर की खेती के बारे में पढ़ा और दूसरे राज्य में कई किसान इसका ट्रायल कर रहे थे तो हमें भी इसकी खेती करने का आइडिया आया। उन्होंने अपने खेतों में केसर के बीज लगा दिए हैं और इस मामले में वह कश्मीर के किसानों से जानकारी लेते रहते हैं। उनका कहना है कि जनवरी फरवरी महीने में बीज से फूल निकलेंगे। इसकी खेती में लगभग 10 डिग्री तापमान की जरूरत होती है। केसर के फूल हल्के बैंगनी रंग के होते हैं। इनके अंदर केसर लाल या फिर केसरी रंग का होता है।
केसर की खेती यहाँ पे बहुत सारे लोग कर रहे थे और राजस्थान में भी कुछ जगह पे ट्रायल के तौर पे किए थे, वहाँ भी अच्छा आया और लेख उख पढ़ते रह गए थे। तो उसमें इच्छा हुई कि केसर का भी खेती एक बार ट्रायल करके देखते हैं क्या होता है। और कश्मीर से कश्मीर के जो किसान हैं उनसे हम टच में हैं, उन्हीं से हम बीज मंगवाए थे और वो गाइडेंस समय समय पर गाइडेंस देते रहेंगे। ये तीन महीने का फसल है, तीन से साढ़े तीन महीने का फसल है। ये अभी अक्टूबर लास्ट में हम लगवा रहे हैं इसको, मोस्टली फरवरी जनवरी में इसमें फूल आ जाना चाहिए। और जो बड़े साइज का ये केसर का बीज है और इसी केसर के बीज में से फूल निकलते हैं। अभी ये दो दो महीना डीएक्टिवेट रहेगा, इसमें से ना पत्ता दिखेगा ना कुछ भी नहीं दिखेगा। और एक ही बार जनवरी में फर्स्ट वीक में आप इसमें से एक आध पत्ता निकलेंगे और फूल के साथ ऊपर इसमें वो आ जाएँगे, फूल निकलेगा। बड़े वाले जो बीज है उसमें से दो से तीन फूल आते हैं, छोटे वाले बीज में एक फूल आएँगे। और उसी फूल के जब फूल फुला जाएगा तो उसी में तीन डंडी निकलता है। तो तीन डंडी में एक डंडी मेल रहता है, दो फीमेल रहता है। तो जो जो फीमेल वाले डंडी रहते हैं उसी को तोड़ लिया जाता है और उसी को सुखा के केसर में यूज किया जाता है। और ये हम ट्रायल कर रहे हैं, अभी ये होगा कि नहीं होगा ये तो बाद में समय बताएगा। और ऐसे भी हम ट्रायल बहुत चीज़ किए हैं यहाँ पे, नीला गेहूँ, काला गेहूँ, काला आलू, अम्बे मोहर धान, green rice, red rice, magic rice, ये सब का ट्रायल किए हैं, काला हल्दी, और ये सब का ट्रायल सफल रहा है, सभी चीज़ का ट्रायल सफल रहा है और इसका क्षेत्र भी हम लोग बढ़ाए हैं अभी।
और ये केसर तो लेख में पढ़े हैं और कश्मीरी केसर मेन ठंडी जगह में होता है, पर जो कश्मीर से जिनसे बीज मंगवाए हैं तो वो बोले आप ट्रायल कीजिए, जो भी हेल्प लगेगा वो करेंगे। और इसको टेम्परेचर रेंज जो चाहिए, मिनिमम टेम्परेचर रेंज 10 डिग्री तक चाहिए इसको, हाँ, फलने फूलने के लिए, तो वो हमको दिसंबर और जनवरी में 10 डिग्री के लगभग टेम्परेचर हमको मिल जाता है। कम से कम दो महीना ऐसे टेम्परेचर मिल जाएगा तो उसमें फिर उसके बाद ये हो जाएगा। और इसी को बीज मल्टीप्लाई भी हो जाता है, जैसे एक बीज अभी लगाएं तो अगले साल ये दो तीन बीज बन जाएगा, तो इसी को फिर उखाड़ के रख दीजिए और फिर अगले साल इसको समय पे लगाइए। ये दो ढाई किलो बीज है मेरे पास, ये लगभग 300 पीस के लगभग होगा, 300 फूल। तो ट्रायल के तौर पे है तो इसीलिए कम मंगाए हैं, अगर ये सक्सेस हुआ तो बहुत अच्छा हो जाएगा। और ये डेढ़ हज़ार रुपये के जी का बीज हम मंगवाए हैं, वहाँ से कश्मीर से ही मंगवाए हैं बीज, डेढ़ हज़ार रुपये के जी। एक के जी में साठ से सत्तर पौधे आ जाते हैं। तो उसके बाद फिर आगे बढ़ाएंगे और उसके बाद फिर देखेंगे कि कैसा लगता है।